चलिए बच्चों, स्वागत है आपका इजी लर्निंग की एक नई वीडियो में। इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एक गुड न्यूज़ के बारे में और एक बैड न्यूज़ के बारे में, ठीक है। सबसे पहले बच्चों बैड न्यूज़ की बात करते हैं। तो बैड न्यूज़ ये है कि एक ऑडियो अभी सर्कुलेशन में चल रही है, आप लोगों के ग्रुप में भी आई होगी, आप लोगों को सुनने को भी मिला होगा कि CBSE ये जो अकाउंटेंसी का पेपर हुआ है 12th क्लास का, उसमें 6 एक्स्ट्रा मार्क्स देने वाली है, ठीक है। ये ऑडियो चल रही है कि ये, अ, हमारे जो जिन्होंने exam कंडक्ट कराया CBSE के हेड है उनकी और किसी प्रिंसिपल की है, ये फेक है पूरी तरीके से। यानी CBSE इस अकाउंटेंसी के पेपर में कोई भी किसी भी तरीके का अवार्ड मार्क नहीं देने वाली, ठीक है। आप जो कर कर आए हो उसी के बेसिस पे आपके मार्क्स होंगे। तो
अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकल।
किसी गलत न्यूज़ में मत पड़िएगा, कोई इधर उधर के यूट्यूबर्स अपने व्यूज़ बढ़ाने, अपने वॉच टाइम बढ़ाने के लिए फेक न्यूज़ निकाल रहे हैं, उन, उनके चक्कर में मत पड़िएगा। आज आपको गलत न्यूज़ देंगे, कल ही वही आपको सही न्यूज़ देंगे। गलत न्यूज़ दे के भी उन्होंने वॉच टाइम बढ़ाया और सही न्यूज़ दे के भी वॉच टाइम बढ़ाया। तो ऐसे यूट्यूबर्स से थोड़ा बच के रहिएगा।
कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये?
रहिए, पहले खुद देख लीजिए कि क्या कहीं ऐसा तो नहीं है CBSE की तरफ से ऐसा कोई सर्कुलर ही नहीं हो, ठीक है। तो ये सब कुछ बिल्कुल क्लियर हो चुका है कि ये फेक न्यूज़ है, किसी को भी कोई मार्क नहीं मिलना है अकाउंटेंसी में। सिर्फ 10th क्लास की इंग्लिश को लेकर जो भी कंडक्ट होना था वो CBSE ने ऑफिशियली अपनी वेबसाइट पे क्लियर उसे, अ, सर्कुलर को, अ, रिवील कर दिया, ठीक है। वो वहाँ सर्कुलेट हो रहा है सर्कुलर वाला। आते हैं नेक्स्ट पर बच्चों, ये तो थी बुरी खबर, अब आते हैं अच्छी खबर की तरफ।
ये रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है।
ने आज ये अनाउंस करा है कि CBSE पहली बार फ्री में बच्चों को अपनी बोर्ड की आंसर शीट्स एसेस कराएगी। इस बात को बच्चों ध्यान से समझिएगा, बहुत ज़रूरी है ये वाली बात पढ़ना आपको, इस प्लीज़ इसको ध्यान से समझिएगा कि ये आपको कहाँ बेनिफिशियल हो सकता है और इसके क्या-क्या आपको क्या फ़ायदे होंगे। CBSE सबसे पहला क्वेश्चन, बच्चे कहते हैं कि सर term-1 का रिजल्ट कब आएगा। फिर से मैं बोल रहा हूँ, term-1 का कोई रिजल्ट नहीं आना। यूट्यूबर्स ने, फर्जी खबर उड़ाने वालों ने पैसा बनाने के चक्कर में ये खबर उड़ा रखी है कि CBSE रिजल्ट दे रहा है। CBSE रिजल्ट नहीं दे रहा। CBSE ने पेपर कंडक्ट होने से पहले बोला था कि term-2 का कोई रिजल्ट नहीं है, term-1 के मार्क्स, सॉरी term-2 कह रहा हूँ, term-1 के मार्क्स सीधे term-2 में जाके जुड़ेंगे। CBSE ने क्लियर कर दिया, ठीक है। तो इस चक्कर में मत रहिए। मेरे पास बहुत बच्चों ने ये क्वेरी करी है कि सर कई लोग तो कह रहे हैं जनवरी में वो रिजल्ट आ जाएगा। कोई रिजल्ट नहीं है भाई, किसी तरीके का रिजल्ट नहीं है। आप लोगों को मेरी बात पे भरोसा है, आप चिंता मत करिए, मैं इस भरोसे को कभी नहीं टूटने दूंगा। आपके लिए हमेशा सच्ची खबर आएगी, ठीक है। तो बच्चों कोई रिजल्ट नहीं आना। अब इस न्यूज़ पर आते हैं।
CBSE ने कहा है कि जनवरी के मिड में, क्योंकि अभी वन मंथ लगेगा उन्हें कॉपी को स्कैन करने में, जनवरी के मिड में यानी 15 से ट्वेंटी टू जनवरी के लगभग बीच की बात करते हैं, इस टाइम पीरियड में CBSE क्या करेगी, पोर्टल पर आप लोगों की आंसर शीट्स यानी ओएमआर को अपलोड कर देगी। आप लोग अपने जो भी आपका रोल नंबर वगैरह होगा उसके बेसिस पर आप एसेस करोगे, एसेस करने के बाद अपनी ओएमआर देख पाओगे, ठीक है, कि आपने अपनी ओएमआर में कौन-कौन से आंसर फिल करे थे, कौन-कौन से करेक्ट है, कौन से करेक्ट नहीं है, ठीक है, आप ये चेक कर पाओगे सबसे पहली चीज़। तो इसके बेसिस पर आप कैलकुलेट कर पाओगे कि आपके कितने मार्क्स बन सकते हैं, ना कि CBSE ने तो अनाउंस नहीं कराना, आप खुद से ये चेक कर सकते हो कि ठीक है। पहली चीज़ तो ये, इसके लिए CBSE कोई चार्ज नहीं ले रहा। पहले इस चीज़ के चार्ज जाया करते थे कॉपी देखने के, इस बार CBSE ने कोई चार्ज नहीं लिया। अब सपोज करो मुझे लगता है कि मेरे मार्क्स तो भैया ये वाला क्वेश्चन है मेरा गलत चेक कर दिया गया है, जबकि इसका आंसर आंसर की में यही था, तो अब क्या करूँगा, अब कैसे काम चलेगा ये वाली बात का कि मैंने सही भरा लेकिन एग्जामिनेशन में वो एग्जामिनर ने गलत चेक कर दी तो मेरा नंबर कट गया। तो मैं CBSE इस पर क्या करेगी, आ, एक हमें कॉपी प्रोवाइड करेगी, ठीक है, जब हम ऑब्जेक्शन डालेंगे तो वो एक हमें कॉपी देगी। इस कॉपी के बेसिस पर हम स्क्रूटनी करवाएंगे या अपनी कॉपी को रिवैल्यूएट करवाएंगे, ठीक है, रिवैल्यूएशन चलेगा। इस रिवैल्यूएशन के लिए कुछ वो पेमेंट लेंगे, ठीक है, ये पेमेंट जाता भी था, ये अब भी जाएगा, ठीक है। पहली बात तो ये कि कहीं ऐसा तो नहीं कि कोई क्वेश्चन एग्जामिनर या इवेल्युएटर या कोऑर्डिनेटर से मिस हो गया, उसने गलत चेक कर दिया था, इवेल्युएटर ने कोऑर्डिनेटर से भी मिस हो गया, ऐसा तो नहीं है। तो ये खुलेगा वहाँ पर, आपको इसका बेनिफिट मिलेगा जनवरी के मिड में जाकर। आप कॉपी निकलवाओगे, रिवैल्यूएशन करवाओगे तो आपका हो सकता है। अब बात करते हैं, बच्चा कहेगा सर मेरे मार्क्स नहीं बढ़े। भैया मार्क्स आपके बढ़े कैसे, आपके कटे, अभी मार्क्स ही डिसाइड नहीं हुए, मार्क्स मार्क्स हैं कितने, है ना। तो मार्क्स तो जाके term-2 के बाद ही पता चलेंगे कि कितने क्या हो रहे हैं। इसीलिए बच्चों मेरा आप सबके लिए एक ही छोटा सा पॉइंट है कि प्लीज़ term-2 के लिए पढ़ना शुरू कर दो 10th class वाले बच्चे, और जो पीसीएम के बच्चे हैं जिनका हिंदी का पेपर नहीं है वो भी प्लीज़ term-2 के लिए पढ़ना शुरू कर दो। इसके लिए आपको बहुत कम टाइम मिल रहा है, सिलेबस ज़्यादा है और टाइम कम है कंपेरेटिवली। अब बात करते हैं बच्चों नेक्स्ट, ठीक है, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है कि बच्चे कहते हैं कि सर ये जो term-1 के हमारा जो रिजल्ट था, term-1 के मार्क्स हैं, term-1 के मार्क्स को लेकर जो 10th वालों को बेनिफिट मिल गया, क्या हम 12th वालों को भी बेनिफिट मिलेगा? बच्चों मैं आप लोगों को फिर से अश्योरिटी दे रहा हूँ, मेरे लिख के रख लीजिएगा मेरे वर्ड्स को, मैं आपको सीधी बात बोल रहा हूँ कि आप लोगों को थोड़ा बहुत, ज़्यादा नहीं, थोड़ा बहुत बेनिफिट ज़रूर मिलेगा।
कैसे मिलेगा उस बेनिफिट की बात करते हैं तो उस बेनिफिट पर आते हैं। बच्चों जैसे सपोज़ करो एक बच्चा है, उसके term-1 में मार्क्स आ रहे हैं, term-1 में वो 28 क्वेश्चंस करेक्ट कर कर आया और term-2 में यही बच्चा 40 में से 38 मार्क्स का कर कर आया है। तो CBSE देखेगी एक 36 मार्क्स लेकर आने वाला बच्चा term-1 में 28 लेकर आ रहा है, यानी यहाँ पर कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम्स रही हैं ना, चाहे वो CBSE की तरफ से हो या बच्चों की तरफ से हो। तो ऐसे चांसेस हैं कि CBSE यहाँ पर कुछ ना कुछ आ, हो सकता है ग्रेस मार्क्स दे दे या हो सकता है किसी भी तरीके से नॉर्मलाइजेशन की तरफ मार्क्स बढ़ा दे, तो ये भी एक पॉसिबिलिटी है। इसलिए बिल्कुल परेशान मत हो, ये मत सोचो। एक बच्चे ने मुझसे कहा कि सर इस बार तो 96% नहीं बन पाएगा रिजल्ट क्योंकि सब बच्चों की गलतियाँ आई हैं। मेरे भाई 96 छोड़ो, 98% भी रिजल्ट बनेगा इस बार भी, ऐसा नहीं है नहीं बनेगा। देखो CBSE है, वो पेपर कंडक्ट करा रही है, उसने आपके फ्यूचर के बारे में बहुत सारी चीज़ें सोच रखी हैं। आप CBSE पे थोड़ा थोड़ा सा ट्रस्ट बना के रखो ना, वो बोर्ड है आपका, वो वो भी कॉम्पीट कर रहा है भैया, आईसीएस के साथ में उसका कंपटीशन है, स्टेट बोर्ड्स के साथ कंपटीशन है, वो भी तो आंसरेबल है ना गवर्नमेंट के लिए, ठीक है। तो उस पर ट्रस्ट रखो, आपके बेनिफिट के लिए ही वो काम कर रही है और आपको उसका बेनिफिट मिलेगा। देखो मैं कुछ गलत आपने अपनी तरफ से ही नहीं कह रहा हर बच्चे को मिलेगा, सबके इतने इतने नंबर बढ़ जाएँगे, सब ऐसा नहीं, लेकिन मिलेगा ये श्योर है। अब आते हैं बच्चों, कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जो कह रहे हैं सर मेरे को कोविड की वजह से मैं पेपर नहीं दे पाया था, ठीक है, कोविड में पेशेंट मतलब मेरे को हो रखा था, घर में हो रखा था, तो मैंने ये term-1 के मार्क्स पेपर छोड़ दिए, तो क्या सर मैं फेल हो गया? मेरे भाई term-1 में कोई बच्चा फेल नहीं हो रहा, चाहे आपने पेपर दिया था या पेपर नहीं दिया था, कोई भी बच्चा फेल नहीं होगा, लिख के रख लो, ठीक है। मैं अपनी गारंटी पे बोल रहा हूँ, नहीं होगे किसी भी कीमत पर। जिस भी बच्चे को कोविड था उसके लिए CBSE हो सकता है या तो पेपर कंडक्ट करा ले ऑनलाइन बेसिस पर, या ये भी हो सकता है बच्चों कि CBSE ये कर दे कि आपसे term-2 के मार्क्स को डबल कर दे, ठीक है, इस बेसिस पे। वो अभी डिसाइड नहीं हुआ, जनवरी के मिड तक डिसाइड हो जाएगा। लेकिन फेल कोई नहीं हुआ, चाहे आपका पेपर अच्छा हुआ था, ख़राब हुआ था, या करके ही नहीं आए थे, अटेम्प्ट ही नहीं करा था, आप स्कूल नहीं गए थे, आप फेल नहीं हो। बस इतनी बात याद रखो, आप अभी सब पास हो। प्लीज़ term-1, term-1 को छोड़कर आप term-2 की तरफ बढ़ो, term-2 के लिए जुट जाओ कि मैंने 98 वाला हूँ तो मैं 99 पर जाऊँगा, मैं 90 वाला हूँ मैं 95 प्लस पे जाऊँगा। मुझे term-1 में जो, term-1 में जो है वो है, मैं term-2 में अपने आप को दिखाऊंगा प्रूव कर कर कि term-1 में CBSE की गलती थी, चाहे मेरी गलती थी, चाहे क्वेश्चन पेपर समझ में नहीं आया या उसके इंस्ट्रक्शन समझ में नहीं आया। term-2 में मैं इस बार अपना 100% दूंगा। इस चीज़ को डिसाइड कर लो बच्चों, मैं गारंटी दे रहा हूँ इस बार भी CBSE का टॉपर 98 से 99% का ही जाएगा।
ठीक है, चलो बच्चों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। आपको कुछ भी अगर मेरी बात समझ में आई है, मुझ पर ट्रस्ट है, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो। मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दो लिंक दे दूंगा। जिस भी बच्चे को 10th क्लास की सोशल साइंस पढ़नी है वो, वो टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन कर लेना। जिसको 12th क्लास की इकोनॉमिक्स पढ़नी है वो टेलीग्राम के चैनल की लिंक दे दूंगा, वो ज्वाइन कर लेना। इन्हीं चैनल्स पे बच्चों मैं आपको हैंड रिटन नोट्स भेज दूंगा। ठीक है, आप वहाँ से हैंड रिटन नोट्स लेकर पढ़ सकते हो आराम से। मिलते हैं बच्चों आपसे नेक्स्ट पार्ट।